हेलो, कैसे हैं आप लोग? I hope you guys are doing well. और आज के वीडियो के अंदर हम लोग चौथी सब क्लास एटीपी ड्रिवन पंप की डिस्कस कर लेते हैं। और वो सब क्लास है क्या, देखो इधर एफ टाइप पंप्स हमारे रह गए हैं एटीपी ड्रिवन पंप्स के अंदर। तो आज हम लोग इस F type ATPase, F type pumps के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। और इससे पहले हम लोग ऑलरेडी तीन सब क्लासेस को बहुत डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। तो ये वाला इस वाले टॉपिक का, क्योंकि हम लोग मेजर टॉपिक से आउटलाइन डिस्कस किए थे, तो उस मेजर टॉपिक के अंदर जो पहला टॉपिक था, जो कि हमने बोला था कि भाई हम लोग ट्रांसपोर्टेशन डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर ट्रांसपोर्टेशन की बात करें और ट्रांसपोर्टेशन के अंदर भी पंप्स की बात करें या फिर उन सारे मॉलिक्यूल्स की बात करें, उन सारे प्रोटीन्स की बात करें जो ट्रांसपोर्टेशन में इन्वॉल्व होते हैं, वो सारे ट्रांसपोर्टर्स का ये लास्ट वीडियो होने वाला है। तो जब हम लोग पंप डिस्कस करना स्टार्ट किए थे तो हम लोगों ने स्टार्टिंग एटीपी ड्रिवन पंप से की थी। और एटीपी ड्रिवन पंप्स वो पंप होते हैं जो कि बिना एटीपी के काम नहीं करते, यानी कि उनको एनर्जी के लिए एटीपी की जरूरत होती है। तो स्टार्टिंग हम लोगों ने पी टाइप पंप यानी एटीपी ड्रिवन पंप की पहली सब क्लास से की थी। अब तो चीजें क्रिस्टल क्लियर हो रही होंगी कि कैसे कैसे कहां कहां कौन सी कैटेगरी किसमें आती है, पंप्स में क्या अंतर होता है, यानी पंप चैनल कैरियर के बीच में क्या अंतर होता है, कौन सा सेतु की तरह काम करता है, कौन सा नाव की तरह काम करता है, सिंपल डिफ्यूजन से ट्रांसपोर्ट होने वाले मॉलिक्यूल्स कौन से होते हैं, फैसिलिटेटेड डिफ्यूजन से ट्रांसपोर्ट होने वाले मॉलिक्यूल्स कौन से होते हैं। तो I hope आप लोगों को थोड़ी चीजें क्लियर हो रही होंगी। तो पी टाइप पंप्स के अंदर हम लोगों ने कुछ एग्जाम्पल्स डिस्कस किए थे जहां से प्रश्न देखने मिलते हैं। जैसे सबसे पहला एग्जाम्पल जहां से भर के प्रश्न देखने मिलते हैं वो हम लोगों ने सोडियम पोटेशियम पंप डिस्कस किया था। और सोडियम पोटेशियम पंप के अंदर हम लोगों ने उसका mechanism of action क्या होता है, रेगुलेशन किस तरीके से होता है। अगर आइनोट्रॉपिक ड्रग्स की बात करें, जैसे उआबेन हुआ, जैसे डिजिटॉक्सिन हुआ, ये किस तरीके से उस सोडियम पोटेशियम पंप की एक्टिविटी को रेगुलेट करते हैं इनहिबिट करते हैं या फिर अप रेगुलेट करते हैं। ये सारी चीजें हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं functions के बारे में। Mechanism of action में इन्वॉल्व होने वाली कितनी स्टेट्स होती हैं, काम कैसे होता है, कौन-कौन से डोमेन्स पे फॉस्फोराइलेशन होगा, एटीपी कहां जाकर के बाइंड होगा, कंपोनेंट्स कौन-कौन से होते हैं, कैसा स्ट्रक्चर होता है यानी शक्ल कैसी होती है, ये सारी चीजें हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। तो स्टार्टिंग हम लोगों ने पहली सब क्लास पी टाइप पंप से की थी, जिसके अंदर हम लोगों ने सोडियम पोटेशियम पंप डिस्कस किया, then हम लोगों ने कैल्शियम पंप डिस्कस किया और उसी के अंदर हम लोगों ने सरका पंप्स भी डिस्कस किए थे। Then हम लोगों ने प्रोटॉन ATPase डिस्कस किया और अल्टीमेटली चौथा एग्जाम्पल पी टाइप पंप के अंदर जो हम लोग डिस्कस किए थे वो था हमारा प्रोटॉन पोटेशियम पंप या प्रोटॉन पोटेशियम ATPase. काम कैसे करता है, if you want, uh, if you guys want to check it या, या फिर if you guys want to know about it then just go and check that video. उसके बाद हम लोगों ने एटीपी ड्रिवन पंप की दूसरी कैटेगरी, दूसरी सब क्लास को डिस्कस किया था, जिसके अंदर एबीसी ट्रांसपोर्टर्स आते हैं और बड़ा ही फेमस सा चैनल होता है एबीसी ट्रांसपोर्टर्स के अंदर। अब मैं ये क्या बोल रही हूं, एबीसी ट्रांसपोर्टर तो पंप है, लेकिन मैं उसके एग्जाम्पल के अंदर क्लोराइड चैनल की बात कर रही हूं, तो ये कैसे कॉन्ट्राडिक्शन हो रहा है ये आपको जाकर के एबीसी ट्रांसपोर्टर और सीएफटीआर क्लोराइड चैनल वाले वीडियो में ही समझ में आएगा कि मैं एक पंप को चैनल क्यों बोल रही हूं। If you guys want to know about it then just go and check that video as well, right? तो उसके बाद हम लोगों ने तीसरी सब क्लास को डिस्कस किया था, यानी कल वाले वीडियो के अंदर ही, जो कि थी हमारी वी टाइप पंप्स या फिर V type ATPase. तो V type ATPase कैसे दिखते हैं, mechanism of action क्या होता है, कौन से आयंस का ट्रांसपोर्टेशन कराते हैं, काम क्या होता है, एसिडिफिकेशन किस तरीके से इंट्रासेलुलर कंपोनेंट्स का कराते हैं, और अगर आपको मिलने का मन हुआ वी टाइप पंप से तो मैंने आप लोगों को उनका एड्रेस भी दिया था, राइट, रिमेंबर? <clears throat> अगर नहीं देखा है तो जाकर के एक बार देख लीजिए। तो आज के वीडियो के अंदर हम लोग F type ATPase डिस्कस करने वाले हैं और ये वाला जो टॉपिक होने वाला है इस मेजर टॉपिक यानी पंप वाले टॉपिक का फाइनल टॉपिक होने वाला है। और इसके बाद हम लोग मेम्ब्रेन पोटेंशियल की तरफ बढ़ने वाले हैं और इसी के अंदर थोड़े-थोड़े यानी I think दो छोटे से टॉपिक्स रह गए हैं, पहले हम लोग वो डिस्कस करेंगे, then हम लोग मेम्ब्रेन पोटेंशियल की तरफ मूव करेंगे।
तो अगर इन F type ATPase को देखें तो एक चीज आप लोगों को याद होगी कि ये जो F type ATPase होते हैं ये बिल्कुल V type ATPase की तरह दिखते हैं, यानी इनकी जो शक्ल होती है वो बिल्कुल V type ATPase से मैच करती है। और कल वाले वीडियो के अंदर हम लोगों ने ये देखा था कि V type ATPase के अंदर दो कंपोनेंट्स होते हैं, दो डोमेन्स होते हैं। तो वो दो डोमेन्स कौन से होते हैं, क्या काम करते हैं, ये सारी चीजें हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। हालांकि हम लोगों ने पीछे भी डिस्कस कर ली है, बट स्टिल जब टॉपिक डिस्कस कर ही रहे हैं तो हम लोग स्टार्टिंग से ही डिस्कस करेंगे। तो स्टार्ट कर लेते हैं, राइट। तो ये जो F type ATPase होते हैं ये एक्टिव ट्रांसपोर्टर्स होते हैं। अब इस बात से तो आप लोग अवगत हो ही गए होंगे कि जहां पर भी एक्टिव टर्म सुनाई दे जाए इसका मतलब है कि भाई ये जो वाहन है ये बिना एटीपी के नहीं चलेगा। और जहां पर भी पैसिव टर्म सुनाई दे जाए, यानी यहां पर अगर पैसिव ट्रांसपोर्टर लिखा हुआ होता तो आप लोगों के दिमाग में एक चीज क्लिक कर जानी चाहिए थी कि भैया यहां पर इस व्हीकल को, इस ट्रांसपोर्टर को किसी भी तरीके के एटीपी के मॉलिक्यूल की जरूरत नहीं होगी। लेकिन ये जो F type ATPase है, मैं अभी अभी आप लोगों को बताई हूं कि ये एटीपी ड्रिवन पंप की फोर्थ सब क्लास है। और जब एटीपी ड्रिवन पंप की सब क्लास है तो भाई इनको भी काम करने के लिए एटीपी की जरूरत पड़ेगी। तो वही पहला टर्म लिखा हुआ है उधर कि भाई ये एक्टिव ट्रांसपोर्टर्स होते हैं, यानी कि इनको काम करने के लिए एटीपी की जरूरत होती है। तो ये एक्टिव ट्रांसपोर्टर्स होते हैं और ये काम क्या करते हैं, ये प्रोटॉन के मूवमेंट को रेगुलेट करते हैं और रेगुलेट करते वक्त इनको एटीपी की जरूरत पड़ती है। तो वो एटीपी की जरूरत कैसे पड़ती है, कैसे ये प्रोटॉन के मॉलिक्यूल का या फिर प्रोटॉन का ट्रांसपोर्टेशन करते हैं, वो हम अभी डिस्कस करने वाले हैं। तो सबसे पहले तो यही बात आप लोग जान लो कि जैसे V type ATPase को हमने दूसरा नाम दिया था और वो क्या नाम था कि V type ATPase proton transporting ATPase भी कहलाते हैं। उसी तरीके से ये जो F type ATPase हैं यहां पर भी प्रोटॉन का ही ट्रांसपोर्टेशन होता है।
तो पहली चीज ये आप लोगों को क्लियर हो गई होगी कि ये जो F type ATPase होते हैं ये किस तरीके के प्रोटॉन या फिर किस तरीके के आयंस का ट्रांसपोर्टेशन करते हैं। तो H plus ion का ट्रांसपोर्टेशन ये करते हैं बिल्कुल V type pumps की तरह, V type ATPase की तरह। और दूसरा पॉइंट जो आपको दिख रहा होगा वो ये है कि ये वी, ये वाले जो पंप होते हैं या फिर ये वाले जो ATPases होते हैं ये भी V type pumps की तरह कई सारी अलग-अलग सब यूनिट्स से मिलकर के बनते हैं। और वो कौन सी सब यूनिट्स होती हैं, कितनी अल्फा सब यूनिट्स होंगी, कितनी बीटा सब यूनिट्स होंगी, ये हम लोग लास्ट में डिस्कस करने वाले हैं, ये वाला पोर्शन। तो फिलहाल के लिए इतना ही समझो कि जैसे V type ATPase, V type pumps कई सारी सब यूनिट्स से मिलकर के बन रहे थे, वैसे ही एग्जैक्टली उन्हीं की तरह ये F type ATPase भी कई सारी अलग-अलग सब यूनिट से मिलकर के बनते हैं। और ये बात तो दिमाग में भर ही लो कि ये F type pump बिल्कुल V type pump की तरह ही दिखते हैं। जितने डोमेन्स उनके पास उतने ही डोमेन्स इनके पास, जितनी सब यूनिट उनके पास उतनी ही सब यूनिट इनके पास। अब बात आती है कि भाई अगर आप लोगों से इनको मिलना हो या फिर आप लोगों को इनसे मिलना हो तो एड्रेस पता होना चाहिए कि ये कहाँ पाए जाएंगे, कहाँ मिलेंगे। तो अगर इनके लोकेशन की बात करें तो ये जो हमारे F type ATPase होते हैं ये बैक्टीरिया की प्लाज्मा मेम्ब्रेन पर देखने मिलते हैं, माइटोकॉन्ड्रिया की इनर मेम्ब्रेन पर देखने को मिलते हैं, वहां पर लगे हुए होते हैं, और क्लोरोप्लास्ट की थाइलाकॉइड मेम्ब्रेन पर भी लगे हुए होते हैं। और इन सारी लोकेशन पर लगे होने के बाद ये एक ही काम करते हैं, प्रोटॉन का ट्रांसपोर्टेशन बाय एटीपी हाइड्रोलिसिस। तो एक्चुअल में ये F type ATPase क्या कर रहे होते हैं, ये प्रोटॉन का एक ग्रेडियंट बना देते हैं, और वो जो प्रोटॉन का ग्रेडियंट ये F type ATPase बनाते हैं वो कई सारे अलग-अलग प्रोसेस में हेल्प करता है, जैसे इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट चेन माइटोकॉन्ड्रिया की, इलेक्ट्रॉन ट्रांसपोर्ट सिस्टम क्लोरोप्लास्ट का, और होलोबैक्टीरिया के अंदर जो लाइट ड्रिवन पंप वाला प्रोसेस होता है वहां पर भी ये F type ATPase प्रोटॉन का ग्रेडियंट बना देते हैं, और वो प्रोटॉन का ग्रेडियंट किस तरीके से काम करता है ये हम लोग इसके अगले वाले वीडियो के अंदर पढ़ने वाले हैं, जब हम लोग बैक्टीरियोरोडोप्सिन के लाइट ड्रिवन पंप की बात करेंगे। तो अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, do subscribe it. You can share these videos to your friends as well if you are liking the way I am teaching you. तो फ्रेंड्स को भी शेयर करो, और क्यों करोगे? Because sharing is caring, right? और वो बेल आइकन जो है ना ऊपर घंटी, उसको फटाफट बजा लो ताकि फटाफट वीडियोस की नई अपडेट्स आप लोगों के पास पहुंचे। करेक्ट? तो ये तो हो गई इसके बारे में <clears throat> कुछ बेसिक इंफॉर्मेशन। लेकिन अगर हम लोग इसके स्ट्रक्चर को देखने की कोशिश करें कि ये F type ATPase किस तरीके से दिखता होएगा, तो ये जो F type ATPase है इसके अंदर भी दो डोमेन्स होते हैं, जैसे दो डोमेन्स हम लोगों ने V type ATPase, V type pumps के अंदर देखे थे। तो वो दो डोमेन्स कौन-कौन से हैं? उसके अंदर पहला डोमेन है F1 डोमेन, और ये जो F1 डोमेन होता है ये पेरिफेरल पार्ट होता है इस F type ATPase का। और अगर दूसरे डोमेन को देखें तो ये F not डोमेन होता है या फिर FO डोमेन होता है, और ये जो FO डोमेन होता है ये मेम्ब्रेन का पोर्शन होता है। इसका मतलब ये है कि अगर F not डोमेन को देखें यानी कि दूसरे डोमेन की बात करें तो ये मेम्ब्रेन के अंदर धसा हुआ होता है, लेकिन पहला वाला जो डोमेन है यानी F1 डोमेन है ये मेम्ब्रेन के अंदर धसा हुआ नहीं होता, ये पेरीफेरी पर लगा हुआ होता है। और कैसे लगा हुआ होता है वो ये देखो, मान लो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन है बैक्टीरिया की, अभी देख करके आए हैं कि कहां पर ये F type ATPase लगे हुए होंगे। तो ये बैक्टीरिया है और बैक्टीरिया की प्लाज्मा मेम्ब्रेन है जिस पर F type ATPase लगा हुआ है। तो यहां पर जो F type ATPase लगा हुआ है अगर उसके F not डोमेन को देखें तो ये कुछ इस तरीके से मेम्ब्रेन के अंदर धसा हुआ होता है।
जैसे हमारा जीपीसीआर होता है वो मेम्ब्रेन को सात बार क्रॉस करता है, उसी तरीके से ये जो हमारा एफ नॉट डोमेन होता है ये भी मेम्ब्रेन को क्रॉस करता है कई बार, और इस मेम्ब्रेन वाले पोर्शन के अंदर कई सारी अलग-अलग सब यूनिट्स होती हैं, जैसे सी सब यूनिट की बहुत सारी कॉपीज, एक अल्फा सब यूनिट और दो बीटा सब यूनिट। और वहीं पर अगर हम दूसरे डोमेन को देखने की कोशिश करें जो F1 डोमेन है, उसके अंदर तीन अल्फा सब यूनिट, तीन बीटा, एक डेल्टा और एक सेंट्रल गामा सब यूनिट होती है। और ये वाला जो पोर्शन होता है, ये वाला जो डोमेन होता है F1 डोमेन, ये पेरीफेरी की साइड लगा हुआ होता है, यानी इधर साइड दूसरा डोमेन लगा हुआ होता है इस F type ATPase का। तो ये वाला डोमेन है हमारा F1 डोमेन, और जो मेम्ब्रेन के अंदर धसा हुआ होता है वो होता है हमारा F not domain. तो इतनी बात समझ में आ गई आप लोगों को। अब ये एफ नॉट डोमेन क्या करता है और F1 डोमेन क्या करता है, अगर ये जानने की कोशिश करें तो ये जो एफ नॉट डोमेन है ये प्रोटॉन के लिए चैनल की तरह काम करता है। यानी अगर एफ नॉट डोमेन को देखें तो यही डोमेन हमारा चैनल बन जाता है उन प्रोटॉन के मॉलिक्यूल्स के लिए जिनको ट्रांसपोर्ट होकर के दूसरी साइड जाना होता है। तो ये F naught domain act as channel for proton molecules, for proton. और वहीं पर अगर हम लोग इस दूसरे डोमेन की बात करें तो ये क्या करता है, इसके पास एटीपी की बाइंडिंग साइट्स होती हैं। और जैसा कि आप लोगों के दिमाग में एक चीज भर ही गई होगी कि ये F type ATPase ATP driven pump की कैटेगरी में आते हैं, तो ये तभी काम करेंगे जब इन लोगों को एटीपी दिया जाएगा खाने के लिए। तो अब इस पूरे पंप के अंदर वो एटीपी कहां पर आकर के लगता है, वो F1 डोमेन के ऊपर एटीपी की बाइंडिंग साइट्स होती हैं जहां जाकर के वो एटीपी का मॉलिक्यूल इंटरेक्ट करता है और ये पंप प्रोटॉन के ट्रांसपोर्टेशन को रेगुलेट करता है।
तो ये बात हो गई हमारी कि भाई F1 domain और F0 domain का क्या काम होता है, F0 domain और F1 domain के अंदर कितनी अलग-अलग सब यूनिट्स होती हैं, ये F type ATPase का एड्रेस क्या है, कहाँ लगा हुआ होता है, किस तरीके के आयंस का ट्रांसपोर्टेशन करता है। तो आज के लिए इतना ही, हम लोग कल मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। और अगर आप लोगों को चीजें समझने में आ रही हैं then do subscribe the channel, right. तो आज के लिए इतना ही, कल मिलते हैं, बाय।